नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। जदयू के बागी नेताओं को अब एकजुट करने के लिए उपेंद्र कुशवाहा एक बड़ी पहल कर रहे हैं और इस बड़ी पहल की शुरुआत अब ज्यादा दिनों में नहीं हो रही है, बल्कि इसके लिए उपेंद्र कुशवाहा ने पूरी तैयारी कर ली है। दरअसल आपको याद होगा कि उपेंद्र कुशवाहा ने कहा था कि वे जदयू को बचाना चाहते हैं, नीतीश कुमार को यह बताना चाहते हैं कि जदयू जो पार्टी है वह पार्टी तमाम कार्यकर्ताओं की पार्टी है और इसके लिए वे उन नेताओं की एक बैठक बुलाने का ऐलान कर चुके हैं जो इन दिनों नीतीश कुमार और ललन सिंह के नेतृत्व से नाराज हैं। तो जदयू में एक प्रकार से अगर हम देखें तो उपेंद्र कुशवाहा इन दिनों बागी तेवर अपनाए हुए हैं। उपेंद्र कुशवाहा लगातार नीतीश कुमार पर निशाना साध रहे हैं, उनसे पूछ रहे हैं कि आखिर आपने राजद के साथ क्या समझौता किया था, उस डील को आप सार्वजनिक करें कि आखिर किस डील के तहत आपने एनडीए को छोड़ा और महागठबंधन के साथ सरकार बना ली। उपेंद्र कुशवाहा यही नहीं रुके हैं, उन्होंने तो साफ तौर पर कहा है कि वे 19 तारीख को और 20 तारीख को पटना में एक बैठक बुला रहे हैं और दो दिनों तक पटना में चलने वाली इस बैठक में वे जदयू के उन तमाम नेताओं को आमंत्रित किए हैं जो नेता इन दिनों नीतीश कुमार से नाराज हैं। उन्होंने इस पर नाराजगी शब्द तो नहीं कहा है, लेकिन उन्होंने कहा है कि जदयू को बचाने के लिए, जदयू को मजबूत करने के लिए वे इस बैठक को बुला रहे हैं और इसमें समान विचारधारा वाले तमाम नेता शामिल होंगे। तो अब सबसे महत्वपूर्ण बात है कि जिस बैठक को उपेंद्र कुशवाहा ने आहूत किया है उस बैठक में कौन-कौन से जदयू के नेता शामिल होते हैं। दरअसल जदयू में अगर बागियों की फेहरिस्त देखें तो इसमें कई नेता हैं जो नीतीश कुमार के बहाने अलग-अलग तरीके से उपेंद्र कुशवाहा का समर्थन कर रहे हैं, लेकिन खुलकर कोई ठीक-ठाक सामने नहीं आ रहा है। तो यह महत्वपूर्ण इसलिए भी होगा कि उपेंद्र कुशवाहा जदयू में कितने ताकतवर हैं, उनकी ताकत का शक्ति परीक्षण भी अगले 24 घंटे के दौरान हो जाएगा। उपेंद्र कुशवाहा अपने आप को जदयू में बड़े नेता बताते हैं। उन्होंने यह भी कहा है कि हमने अपनी रालोसपा का विलय जदयू में किया है। तो देखना होगा कि जो अगले 24 घंटे में पटना में बैठक का आयोजन किया गया है, उस आयोजन में उपेंद्र कुशवाहा का साथ देने के लिए जदयू के कौन-कौन से बागी नेता उनके साथ आते हैं। दरअसल इससे यह भी स्पष्ट हो जाएगा कि जदयू में जिन नेताओं के बागी तेवर नीतीश और ललन के खिलाफ हैं, वे नेता क्या सार्वजनिक रूप से अब उपेंद्र कुशवाहा के साथ आते हैं। और उपेंद्र कुशवाहा जिस तरीके से लगातार नीतीश कुमार के खिलाफ हमलावर हैं, तो उनकी भविष्य की रणनीति और उनकी शक्ति का आकलन भी इस बैठक के दौरान मालूम पड़ जाएगा कि आखिर उपेंद्र कुशवाहा कितने शक्तिशाली हैं कि वे आगे आने वाले दिनों में नीतीश कुमार को बड़ी चुनौती दे सकते हैं।
तो देखना होगा कि नीतीश कुमार के खिलाफ जिस बैठक को आहूत किया है उपेंद्र कुशवाहा ने, उस बैठक में अब उनकी शक्ति कितनी बढ़ती है और इसमें कितने जदयू नेता शामिल होते हैं। इतना ही नहीं, 26 फरवरी को नालंदा में ही पूर्व जो जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे आरसीपी सिंह, उनकी भी एक बैठक होने जा रही है और माना जा रहा है कि उस बैठक में संभव है कि उपेंद्र कुशवाहा भी जा सकते हैं, लेकिन इसे लेकर के अभी तक उपेंद्र कुशवाहा की ओर से कुछ भी स्पष्ट नहीं किया गया है। तो फिलहाल नीतीश कुमार की पार्टी जदयू में मचे उथल-पुथल में आगे क्या होगा, इस पर अगले दो दिन बेहद अहम रहने वाले हैं। और उपेंद्र कुशवाहा जिस बैठक को बुला रहे हैं, उस बैठक में अब उनकी ताकत का अंदाज, उपेंद्र कुशवाहा जो बैठक बुला रहे हैं उस बैठक में उनकी ताकत का भी अंदाजा लग जाएगा और यह नीतीश और ललन के लिए कितनी बड़ी चुनौती होगी, यह अब देखने वाली बात होगी।